हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब सामने आया है एबीपी न्यू सम्वादा दा मनोज वर्मा इस समय बंगाली मार्किट में मौजूद है मनोज सबसे पॉश इलाका है दिली का वहां से 35 में से तीन मजदूरों का इस संक्रमन पॉजिटिव आना चिंता जनक खबार है और बाकी क्या जो मजदूरें उनको कॉरिंटीन किया गया है जी बिल्कुल देखिए बहुत ही दुकत खबार है कि जो 35 में से तीन मजदूर थे वो कॉरोना पॉजिटिव पाए गए और इस वक्त मैं बंगाली मार्किट पर ही मौजूद हूँ ये तांसेन मार्ग है जो बिल्कुल बंगाली मार्किट की तरफ जाता है और जो पूरा का पूरा इलाका है उसको सील कर दिया गया है किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं है और लगातार बकाइदा अनाउंस्मेंट चल रही है पुलिस की तरफ से कि कोई भी अपने घर से बाहर ना निकले इसके बगल में अगर मैं बात करूं तो सिकंद्रा रोड है उसे बंद कर दिया गया है अंदर टोडर्मल रोड है उसे बंद कर दिया गया है और बाबर रोड बाबर लेंज सभी जो रास्ते हैं उन सभी रास्तों को बंद कर दिया गया है किसी को भी आने जाने की इजाज़त नहीं है बाखी के जो मख़ूर थे ने कॉरेंटी जवाब बहुत छोटा सा जवाब ये बेकरी में ये जो लोग थे 35 लोग क्या इन्हें उस बेकरी में ही रखा गया था कहां रह रहे थे ये छोटा सा जवाब जी बिल्कुल देखी उनको बेकरी के अंदर ही रखा गया था और जब दिल्ली सरकार की टीम यहाँ पर रेंडमली चेकिंग के लिए पहुँची तब ये लोग वहाँ से निकल करके सामने और उसके बाद पता चला कि तीन को जो करोना पॉजिटिफ था यही वज़े है कि पूरे इलाके को सील किया गया है क्योंकि ये मार्केट जो थी इसमें कुछ शॉप्स खुली हुई थी और पूरा बेहत पौश इलाका है दिल्ली का और अब पूरा इलाका सील है कोई ना अंदर आ सकता नहीं कोई बाह दाउन का पूरे मानदारी के साथ पालन कीजे कोरोना को हराना है